इनसाफ शिकायत करता को ही ठाने में किया बंद सुभा से शाम तक मदद की गुहार लगाती रही महिला आरोपियों को पकड़ने की पुलिस ने नहीं समझा जरूरी जनपत संबल में पीडिक की मदद का पहला खेंदर होता है ठाना जहां पहले शिकायत करता अपने शिकायत कर मदद की गुहार लगाता है लेकिन वर्दी धारी का कारणामा सुनिये शिकायत करने गए शिकायत करता को ही ठाने में बंद कर लिया और दबंग मार पीट करने वाले शातिर बेखोग खूंते रहे एक बार फिर कानून विवस्था पर सवाल उते हैं जनपत संबल ठाना बनिया ठेर के गाउं धक नंगला में दर्वाजे पर चला रहे जनरेटर के धुआ को घर में जाने से मना करने पर दबंग परिवार मारने पर हावी हो गए जिसमें दो लोग खायल हुए शिकायत करता को जम कर पिटाई कर दी जिसमें शिकायत करता आरती अपनी मदद के लिए ठाना बनिया ठेर पुलिस के पास पहुंच कर मदद की रात में ही गुहार लगाई और शिकायत पत्र लिख करके दिया लेकिन पीडिता का आरोप है कि उन्होंने शिकायत करता के पक्ष के घायल दो लोगों को मेडिकल कराने के बजाय बन कर लिया जहां पीडित महिला और परिवार वाले सुभा से भूके प्या से शाम तक मदद की गुहार लगाते रहे लेकिन आरोपी खुले आम बेलगाम घुनते रहे पुलिस ने उन्हें पकड़ने का कोई भी दाईद्व नहीं समझा और पीडित को डरा थंपा कर फैसला करने की बात कहने लगे ऐसे में पुलिस पर कई सवालिया निशान खड़े होते हैं आखिर पीडिता को न्याय कहा मिलेगा कौन कारवाही करेगा दबंगो के होसले पस्त कैसे होंगे इस मामले में गंभीरता से सोचने की जरूरत होगी जरूरत मामले में पहले में के खवाद से लिए तो में बात करें और भने लोगारे में रहे होगे अब दूआ गर में जा रहे हैं कोछ बात कुछ नहीं बोला इनको बोला बंद कर दो लेटाइगी तो पर इनों ने बंद लेगे बाई मेरा बोल ले गया और सो पंदरेवीश आदमी अता पाई कर दी उसके चोड़ लग गई है और फिर मेरी घरवारी पर लिपटगे चात्मा अब अब जाती है यहां लिपटगेस के अब प्यात में वी चोट आई है और यहां कोई सुनके तो कोई राजी ना है वह जो अब लेक्त तो महीं ने उपर आया तो मैं सब्साया वहां यहां पर मनले दस बज आ गया था तक तस बज आगया गात को तो ओगले जहां गात को अब बाई को इमारा रोशी को बंद कर रखा है तो यह अब बनी रेट थाना है तो अब डगलंगला कैसी जंद होती है